एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में एमिली नाम की एक छोटी लड़की रहती थी। एमिली हमेशा चुड़ैलों और राक्षसों की कहानियों से रोमांचित रहती थी, जो उसके दादा उसे सुनाया करते थे। लेकिन उसने कभी नहीं सोचा था कि एक दिन उसे खुद कुछ ऐसा भयानक अनुभव होगा। यह एक अंधेरी और तूफानी रात थी और एमिली घर में अकेली थी। उसके माता पिता एक डिनर पार्टी के लिए बाहर गए थे और देर तक वापस नहीं आए। एमिली ने टीवी देखकर खुद को विचलित करने की कोशिश की, लेकिन बिजली चली गई, जिससे वह पूरी तरह से अंधेरे में चली गई। अचानक उसने अटारी से एक कर्कश आवाज सुनी। वह हमेशा अटारी से एक कर्कश आवाज सुनी। वह हमेशा अटारी से डरती थी और इस आवाज ने उसके दिल की धड़कन। जैसे ही उसने दरवाजा खोला, उसने कुछ देखा जिससे उसका खून ठंडा हो गया। कोने में काले कपड़े में एक आकृति खड़ी थी। यह एक चुड़ैल थी जिसके लंबे उलझे हुए बाल और उसके चेहरे पर एक टेढ़ी मेढ़ी दुष्ट मुस्कान थी।
बच्चों को यह बात पता थी कि कोई भूत नहीं होते हैं, लेकिन जब उन्होंने कुछ एहसास किया तो उन्हें बहुत डर लग रहा था। उसके बाद शायद उन्हें ऐसा लग रहा था, भूत होते हैं, जिनसे हमें डर भी लगता है। जब तीन बच्चों ने कुछ ऐसा देखा था जिस पर उन्हें यकीन नहीं हुआ था, वह तीनों खेल रहे थे। तभी उन्होंने देखा कि एक कपड़ा हवा में उड़ता है, फिर नीचे गिरता है। अब सभी बच्चों को पता कहल गया था, यहाँ पर कोई भूत नहीं है। वह सभी बच्चे बिना बात के ही डर रहे थे। उनका डर बिना किसी कारण के ही था, क्योंकि वह समझ नहीं पाए थे कि उस कपड़े में क्या हो सकता है। लेकिन जब सच सामने आया तो उन्हें भी पता चल गया था, कोई भूत नहीं था। उन्हें भूत की बात से डरना नहीं चाहिए था। जब उनके माता पिता आए तो उन्हें भी ये बात पता चल गई। उन्हें समय से आना था, मगर वह नहीं आए थे। शायद उन्हें देरी हो गई थी। उस वक्त वह लड़का घर में अकेला था। उसी वक्त लाइट चली जाती है।
वह बहुत डर जाता है, क्योंकि घर में वह अकेला था। अब उसे लगता है, घर में भूत आने वाला है, इसलिए वह घर से बाहर चला जाता है, क्योंकि उसे घर के अंदर डर लगता है। जिन्न जब आया हिंदी कहानी वह अपने माता पिता का इंतजार करता भूतों की बात करने से उनका डर हमारे अंदर आने लगता है, इसलिए इस टॉपिक पर बात नहीं करनी चाहिए। मगर वह मोहन इस बात को नहीं मानता है, क्योंकि शायद उसे डराने में बहुत अच्छा लगता है। वह अपने दोस्त से कहता है, जिसका नाम संजीव है, हम एक खेल खेलते हैं, हम दो हैं मगर हमें अपने दोस्तों को भी बुलाना चाहिए।
अपनी हड्डी वाली उंगलियों से आगे बढ़ी और एमिली की बाह पकड़कर उसे और करीब खींच लिया। एमिली डर के मारे जम गई क्योंकि चुड़ैल ने प्राचीन भाषा में जप करना शुरू कर दिया। अचानक अटारी का दरवाजा खुल गया और एमिली के माता पिता दौड़कर अंदर आए। उन्हें लगा कि कुछ गड़बड़ है और वे जल्दी घर आ गए थे। चुड़ैल ने उनका सामना किया। उसकी आंखें गुस्से से चमक उठी थे, लेकिन उसने कभी नहीं सोचा था कि एक दिन उसे खुद।